YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
और अक्सर राजनीतिक हमलों से दूर रहने वाले मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर आदमपुर के सीसवाल में स्थानीय विधायक कुलदीप बिश्नोई पर जमकर बरसे। उन्होंने साफ शब्दों में ये कहा था कि कुलदीप बिश्नोई अपने पिता की राजनीतिक विरासत के लायक नहीं हैं। और इसी पर अब हरियाणा के पूर्व उप मुख्यमंत्री चंद्रमोहन ने Khabrain Abhi Tak संवाददाता कुमार रमेश से खास बातचीत करते हुए इस पर पलटवार किया है।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल आदमपुर पहुंचे और आदमपुर पर पहुंचने पर उन्होंने जाहिर तौर पर भजन लाल परिवार पर हमला भी बोला और कहीं ना कहीं उन्होंने ये कहने की कोशिश की कि भजन लाल जी के जो बेटे हैं वो सपूत नहीं है। सपूत नहीं कह के उन्होंने क्या इशारा किया उसी पर जानते हैं कि उनके परिवार की प्रतिक्रिया क्या है।
खट्टर साहब अगर शेर को कह दें ये घोड़ा है या गधा है, कोई मानेगा? कोई इस बात का महत्व नहीं है। खट्टर साहब क्या बोल के आए हैं, उन्होंने उनको इस चीज़ का आभास है कि कुलदीप बिश्नोई को कोई बहुत बड़ी जिम्मेवारी मिलने वाली है और कुलदीप बिश्नोई इनकी छाती पे मूंग दलेगा, इसमें कोई शक नहीं। लिख लो आज।
भविष्य क्या देखते हैं, आने वाला जो भविष्य है उसमें क्या लगता है कि इनेलो बसपा गठबंधन हावी रहेगा या कांग्रेस हावी रहेगी या फिर कहीं मोदी जी की लहर हो या कुछ हो या भाजपा का रोल बैक, आपका अपना राजनीतिक नजरिया क्या कहता है?
मोदी लहर खत्म हो चुकी है देश में। मोदी ने इतना पैसा देश का बर्बाद किया बाहर देशों में जाके, लाए क्या है वहाँ से आज तक? ये इसकी प्लानिंग है कि मैं तीन स्टेटों में गवर्नर रूल लगा दूंगा, बाद में हरियाणा के चुनाव इकट्ठे करा दूंगा, देश का खर्चा बचा दूंगा। हिम्मत है तो पहले तीन स्टेटों में चुनाव कराइए, पता लग जाएगा।
तो ये थे चंद्रमोहन बिश्नोई जी जो साफ तौर पे कह रहे थे कि आने वाला वक्त खट्टर जी के लिए बड़ा जो है दुखदाई हो सकता है, क्योंकि लोगों ने काउंटडाउन शुरू कर दिया है। और सबसे बड़ी बात, जो इतने भी आंदोलन हुए ये पूर्व के समय में तीन या चार, उन आंदोलनों का नुकसान कहीं ना कहीं आने वाले समय में झेलना पड़ेगा। कैमरामैन वैभव के साथ कुमार रमेश, Khabrain Abhi Tak, चंडीगढ़।